हेलो गाइस, मेरा हमेशा से ही ऐसा मानना है कि जब भी हम English पढ़ें तो हम उसे ऐसी पढ़ें, ऐसी सीखें ताकि हम लोगों को सिखा सकें, क्योंकि ज़िंदगी इसी का नाम है दोस्तों। जो हमें आता है उसे हमें लोगों को बताना चाहिए, उसे लोगों को के साथ बांटना चाहिए। इसीलिए जितना मुझे आता है, जितना मैं किताबों से और इस दुनिया से सीखता हूँ, उतना आपके सामने लाता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं सीखूँ और आपको उससे कई गुना ज़्यादा देने की कोशिश करूँ। दोस्तों मेरा नाम है कमलेश यादव, मैं हूं आपका English ट्रेनर और आज हम पढ़ने वाले हैं दो बेहतरीन टॉपिक। एक है हमारा will, एक है हमारा Shall. Will Shall दिखने में बहुत सिंपल दिखते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं वक्त के साथ English में बहुत सारे चेंजेस आए। English की शुरुआत तो कई दशकों, कई सालों पहले हुई थी, फोर्टीन सेंचुरी से हुई थी, फिफ्टीन सेंचुरी में बदलाव आए, क्वीन एलिजाबेथ ने बहुत सारे चेंजेस करवाए, फिर क्वीन विक्टोरिया आई, ऐसे करते करते English इंडिया में आ गई और इंडिया में आने के बाद हम लोगों ने भी अमेरिकन और ब्रिटिश English के चक्कर में काफ़ी कुछ बदलाव कर दिए। दोस्तों will और Shall वैसे तो दोनों सिंपल फ्यूचर को ही बताते हैं, जैसे कि फ्यूचर में कोई काम होने वाला है, ऐसा हमें बचपन में बताया गया था। हमने क्या सीखा था कि आई और वी के साथ हम Shall लगाते हैं, बाकी सबके साथ will लगाते हैं और सिंपल फ्यूचर टेंस बनाते हैं कि कोई काम होने वाला है। जैसे मैं स्कूल जाऊंगा, मैं पानी पीऊंगा, वह मुझे मेरी मदद करेगा, हम अंग्रेजी सीखेंगे, वे हमारे साथ क्रिकेट खेलेंगे, हम, आ, हम नया मोबाइल खरीदेंगे, वह कपड़े धोएगा, मेरी मम्मी मेरे लिए खाना बनाएगी। तो कोई काम होगा इन फ्यूचर, उसके लिए हम will और Shall का इस्तेमाल करते थे। लेकिन आज के समय में will और Shall, जिनको अब हम टेंस के हिसाब से नहीं पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमारी मॉडल्स की सीरीज चल रही है, तो मॉडल के हिसाब से will और Shall एक दूसरे के अपोजिट हो गए हैं। क्यों अपोजिट हो गए हैं? क्योंकि दोनों ने अपने अपने काम बदल लिए। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आई और वी के साथ ही Shall का इस्तेमाल किया जाए और बाकी सबके साथ will का इस्तेमाल किया जाए, ऐसा नहीं होता है। अब सब कुछ बदल गया है, आपको इसीलिए मैं अपडेटेड कंटेंट देने वाला हूँ। आपको दिल थाम कर बैठना है, अच्छे से मेरी बातों को सुनना है ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओ। साथ में डे टू डे लाइफ में जब अगर आपको अंग्रेजी अच्छी वाली English बोलना हो तो आप will और Shall का इस्तेमाल सही तरीके से कर पाएँ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि मॉडल्स के रूप में हम will और Shall का इस्तेमाल किन किन कंडीशन में कर सकते हैं और कब कब आपको नहीं करना है, क्योंकि कभी-कभी नहीं करना भी ज़रूरी होता है कि हमने क्या है, हमें जहाँ नहीं बोलना चाहिए हम वहाँ भी बोल देते हैं and the problem becomes hell. तो इसीलिए आपको यहाँ देखना है कि will का इस्तेमाल हम यहाँ पर चार कंडीशंस में कर सकते हैं। वैसे कंडीशंस तो और भी बहुत सारी हैं, will को लगाने की कंडीशंस और बहुत सारे, लेकिन मैंने मेन मेन चार कंडीशंस लिख लिए ताकि मैं आपको बेहतर तरीके से बता पाऊँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक होता है हम will का इस्तेमाल करते हैं सिंपल फ्यूचर बताने के लिए। सिंपल फ्यूचर क्या होता है कि जब हम टेंसेस के हिसाब से देखें कि भाई हमें जो है आ, आ, वह मेरी मदद करेगा तो he will help me, इस तरीके से हम बताते हैं। एक होता है कंपल्शन, मैं इनको डिटेल में बताऊंगा, पहले एक ओवरव्यू दे रहा हूं आपको, ओवरव्यू कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, उसके बाद इनको डिटेल्स में समझाऊंगा कि जब हमें कोई काम कंपलसरी हम किसी से करवाने वाले हैं, कंपल्शन हम दिखाते हैं, तो हम वहाँ पर भी जो है will का इस्तेमाल करना पड़ेगा। For example, you will have to clean my home, you will have to clean my room, तुम्हें मेरा रूम क्लीन करना पड़ेगा। तो will have to में हमने will को ऐड कर दिया have to में, तो यहाँ पर ये कंपल्सन आ गया। You will definitely do this, तुम्हें यह, तुम यह करोगे, पक्का करोगे। इस तरीके से हम कंपल्सन किसी को लगा देते हैं। डिटर्मिनेशन का मतलब होता है <coughs> जब हम खुद की बात करते हैं कि हमने कोई, कोई डिसाइड कर लिया है, जैसे डिटरमाइंड है मैं किसी काम करने के लिए कि I will definitely, I will definitely win this match, मैं डिटरमाइंड हूँ, मैं ये मैच जरूर जीतूंगा, तो मैं ये डिटरमाइंड हूँ इस काम को करने के लिए। और प्रॉमिसेस में हम किसी से प्रॉमिस करते हैं या कोई किसी से प्रॉमिस करता है तो वहाँ पर भी जो है हम will का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ तुमसे कि I will give you a birthday surprise, मैं तुम्हें पक्का जो है एक अच्छा गिफ्ट दूंगा बर्थडे पर। तो ये एक ओवरव्यू मैंने देखा कि will का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं, अभी डिटेल में पढ़ेंगे। अभी यहाँ देख लीजिए, Shall थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्योंकि स्पोकन की बात करेंगे आज, ग्रामर की बात बीच-बीच में थोड़ी-थोड़ी आएगी। स्पोकन में क्या होता है, वैसे तो हम will और Shall का इस्तेमाल कहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि अब वो दायरा नहीं बचा कि पहले क्या था कि Shall का इस्तेमाल सिर्फ आई और वी के साथ होता था, लेकिन अब बदलाव हो गया है, अब Shall का इस्तेमाल कहीं भी हो सकता है। दूसरा, Shall के बोलने के तरीके और उसके मीनिंग निकलने के तरीकों में बहुत अंतर आ गया है। सेल, Shall का इस्तेमाल वैसे तो हम सिंपल फ्यूचर में आई और वी के साथ करते हैं। एक कॉमन नियम देखें तो कि भाई I shall go to school, मुझे, मैं स्कूल जाऊंगा, I, I shall help you, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, लेकिन बोलने में थोड़ा अजीब लग रहा है। कमांड और ऑर्डर ये बहुत बढ़िया एक बहुत बढ़िया निकल के आया, इसलिए मैं इसे रेड से अंडरलाइन कर देता हूँ। जब हम किसी को कोई फॉर्मल कमांड देते हैं, कोई फॉर्मल ऑर्डर देते हैं, वहाँ पर भी हम Shall का इस्तेमाल करते हैं। जैसे किसी कंपनी में, कुछ कंपनी में एक कोई कंपनी है, उस कंपनी के बॉस ने अपनी कंपनी के आ, आ, कर्मचारियों को, एम्प्लॉयज़ को ऑर्डर दिया कि अगर तुमने समय पर काम फिनिश नहीं किया तो तुम्हें पनिश किया जाएगा, तुम्हारी सैलरी काट ली जाएगी। तो वहाँ पर if you do not perform according to your salary, your salary should be या your salary shall be deducted. तो यहाँ पर Shall का इस्तेमाल किया गया, अगर तुम ठीक से नहीं काम करोगे तो तुम्हारी सैलरी काटी जाएगी। तो Shall का इस्तेमाल हम लोग एक कमांड देने के लिए, ऑर्डर देने के लिए भी कर रहे हैं, ठीक है। और सजेशन में जब हम किसी से सजेशन मांगते हैं ना, जैसे बोलते हैं कि क्या हम चलें, Shall we go now, क्या हम टैक्सी हायर करेंगे, Shall we hire the taxi, क्या हम यहाँ खाना खाएंगे, Shall we eat food today here, इस तरीके से। तो डिटेल में आएंगे तो और समझ में आएगा। और ईडियम्स एंड फ्रेजेस, हमने एक, एक ईडियम सुनी होगी, प्रोवर्ब सुनी होगी, जैसा बोओगे वैसा काटोगे, as you sow so shall you reap. तो एक बहुत ही अच्छी वो है, लास्ट में देखेंगे वैसे। अल्टीमेटली ये कंसेप्ट मैं आपको in the beginning I am just trying to make you clear कि आपको ये समझ लेना है कि इन दोनों में अब वो सम, वो बात नहीं रही कि कुछ भी, मतलब वे यहाँ लगा दो, Shall यहाँ लगा। आप समय को देखकर आपको सही अंग्रेजी बोलना बहुत ज़रूरी है, वरना होता क्या है कि हम सामने वाले की बात या तो समझ नहीं पाएंगे, या फिर अगर हमें कम नॉलेज होगा तो हम बोलेंगे यार ये गलत अंग्रेजी बोल रहा है। What I mean to say is कि कई बार क्या होता है, और ये मेरे साथ भी हुआ है प्रैक्टिकली भी, प्रैक्टिकली है ना, कि एक व्यक्ति ने बोला कि he shall give you, you shall, you shall, you shall finish your work on time. अब ऐसा किसी ने बोला कि तुम्हें अपना काम समय पर ख़त्म करना चाहिए। मेरे दिमाग में आया कि यार आई और वी के साथ तो Shall लगाते हैं, ये यू के साथ Shall क्यों लगा रहा है? तो मुझे क्या लगा कि ये सामने वाला इंसान गलत है, इसे अंग्रेजी का ज्ञान नहीं है। लेकिन एक्चुअल में मुझे उस समय ज्ञान नहीं था, क्योंकि मुझे बाद में मैंने पढ़ा कि जब हम कोई फॉर्मल ऑर्डर देते हैं, फॉर्मल कमांड देते हैं, वहाँ पर हम यू, ही, शी सबके साथ Shall लगा सकते हैं। अब समझ में आया आपको कि कई बार हमें नॉलेज नहीं होता है, इसलिए हम उस नॉलेज की कमी की वजह से डेंजर हो जाते हैं। जैसे आपने सुना होगा, a little knowledge is a dangerous thing, अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है।